हलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आप लोगों का बहुत बहुत हमारे चानल पर तो आज की वीडियो में हम टॉपिक कवर करेंगे कद्दू यानि की पमकीन हमारे फिटनेस के लिए कैसे हेल्प पूल है डाइबिटीज का आखरी इलाज इसके बाद आपको कुछ नहीं करना होगा फाइनल सोलेशन फॉर डाइबिटीज लड़ प्रेशर, कैंसर और आखों की लिए महत्वपूर्ण है कद्दू का सेवन आज का ये वीडियो बहुत ही जादा महत्वपूर्ण है क्योंकि कद्दू हर जगा हर मार्केट इजिली अवेलेबल हो जाता है भारत के किसी भी कौने में हमें मिल जाता है और इसके डाइबिटेस से लड़ने और अन्य बिमारियों से लड़ने के गुणों को देखकर आपको भी एसास होगा कि कद्दू कितना महत्वपूर्ण है कद्दू एक स्वादिष्ट फल है जिसका इस्तमाल हम आम तोर पर सबजी, हलवा, खीर, रायता और सांबार बनाने में करते है इसे कुम्डा या फिर काशी फल भी कहा जाता है कद्दू का फल बड़ा और मोटा होता है ये फल काफी गोलमटल होता है इसलिए कई बार हम लोग डेली जिन्दगी में इसकी तुनला बड़े पेट वाले लोगों से कर देते है या फिर किसी की मोटी बुद्धी बताने के लिए हम इस शब्द का यानि कद्दू का प्रयोग कर देते है लेकिन आप लोगों को बता दे कि कद्दू बहुत ज़्यादा गुणकारी होता है इसके गुणों को जानकर आप भी हैरान रह जाओगे तो बने रहे इस वीडियो में अंतक कद्दू में मुख्य रूप से बिटा कैरेडिन पाया जाता है जिससे वीटेमिन E हमारे 92 शरीर को मिलता है वीटेमिन E एंटी ओक्सिडन्ट होता है जो शरीर को फ्री रैडिकल से निपटने में मदद करता है आईए आप लोगों को बता है कद्दू के अन्यगुन धर्मों के बारे में कद्दू बलड प्रेशर को नियंतित करता है कद्दू खाने से आपका बलड प्रेशर और बलड शुगर दोनों भी नियंतित रह सकते है कद्दू में फाइबर, पोटेशियम, वीटेमिन C पाया जाता है शरीर में सोडियम की अधिक मात्रा से ही हमारा ब्लड पेशर बढ़ जाता है हाइपर टेंशन की समस्या हो जाती है शरीर में क्योंकि पोटेशियम पाया जाता है और पोटेशियम युक्त अहर से सोडियम का लेवल कम हो जाता है और पोटेशियम के सेवन से दिल की बिमारी का खत्रा भी बहुत तक कम हो जाता है इसके अलावा पोटेशियम के सेवन से हमारे शरीर की हड्डियों का गनत्व भी अच्छे से बना रहता है और हमारी हड्डिया कमजोर भी नहीं होती है इसलिए हमारे शरीर को कद्दू यानि पोटेशियम की सेवन की बहुत अच्छे से जरूरत हर रोज में रहती है जिन लोगों को हड़ीयों की परिशानी है उन लोगों को कद्दू का सेवन करना बहुत ही अत्यवशक है आप लोगों को जानकर हैरानी होगी कि ये साधा दिखने वाला गोल मटल कद्दू हमें कैंसर से भी बचाता है इस बड़े पेट वाले कद्दू में बहुत ही जादा जान लेवा खत्रया बीमारी से भी बचने की ताकत होती है आम तोर पर कद्दू में बिटा कैरेटिन पाया जाता है जिसकी मदद से हम लोग प्रोस्टेरान कैंसर से बच सकते हैं ब्रेस कैंसर जो की आम तोर पर महिलाओं में पाया जाता है बड़ी आख का कैंसर मिटाने की ख्षमता भी इस गोल मोटल कद्दू में होती है इसके अलावा कद्दु में कई विटेमीन, कई प्रोटीन और कई एंटियोक्सिडन भी पाये जाते जिसके सेवन से हमारा शरीर पुरी तर्य से क्लीन हो सकता है ये गोल कद्दु हमें कई गंभिर बिमारीों से बचा सकता है कैंसर से बचा सकता है, बलड प्रेशर नियंतरित करता है, बलड शुगर नियंतरित करता है, कद्दू के बीच, शरीर के अंदर के ग्नुकोच को यानि की जादा मात्रा वाले ग्नुकोच को भी नियंतरित करता है दोस्तों इस वीडियो में हमने देखा कि किस प्रकार कद्दू के सेवन से हम लोग डाइबिटीज, ब्लड शुकर अच्छे से नियंत्रित कर सकते हैं याद रखिए किसी को चिडाने में इस शब्द का उपयोग ना करें ताकि इसका सेवन करें वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर चानल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चानल को पहले सब्सक्राइब कीजिए और गंटी पर प्रेस कर दीजिए वो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में तब तक के लिए बाव बाई